So welcome back all of you on the platform of Ecostudy. Uh, in this part we are going to discuss about vector. Okay, हम vector के बारे में समझेंगे, जितना CUET के लिए रिक्वायरमेंट होगा vector का वो हम देखेंगे। सबसे पहले बेसिक पार्ट, साथ ही साथ vector सब स्पेस क्या होता है वो भी देखेंगे हम। uh, ठीक है, सो चलिए vector अलजेब्रा स्टार्ट कर। तो पहले vector कहते किसको, vector कहते किसको? तो vector किसे कहेंगे? जिसका मैग्नीट्यूड भी होगा और जिसका डायरेक्शन भी होगा, तो वैसे क्वांटिटी को क्या कहते हैं? vector कहते हैं वन लाइन में। तो क्वांटिटीज जिसका मैग्नीट्यूड सिर्फ होगा उसे स्केलर कहते हैं, और जिसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होगा उसे क्या कहते हैं? vector कहते हैं। Got it? Okay, next one, like ये आपका है, आ, कोई ये डायरेक्शन हम दिखा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर जो इसका डिस्टेंस होगा वो स्केलर है, और जिस डायरेक्शन में है वो उसका डायरेक्शन होगा। तो ये दोनों को मिला दे तो ये क्या है? vector है। क्या है? vector है। ये डायरेक्शन के साथ आ रहा है, दैट इज vector है। Got it? So this are vector. Okay, next, तो vector का अगर, अगर डेफिनेशन की बात करते हैं, a quantity that that has a magnitude as well as a direction, that is known as what? Vector. Okay, अगर ए और बी यहाँ पे बात करते हैं, दो पॉइंट मैंने ए और बी लिया है यहाँ पे, तो इसका दो पॉइंट मैं ए और बी लिया हूँ, ठीक है, और यहाँ पर डायरेक्शन हमें पता है, और हम क्या यहाँ से इसका डिस्टेंस हमारा स्केलर होगा, डिस्टेंस क्या होगा? स्केलर होगा, डायरेक्शन पता है, दैट्स वाई ये हमारा क्या है? ए बी क्या है? vector है। Okay, so the directed line segment is a vector, जो कि ए बी जिस डायरेक्शन में होगा उधर की ओर टेंस करते, लाइक ए बी के डायरेक्शन में ए से बी जा रहा है, दैट्स वाई हमारा ए बी। ओके, अब देखिए ए जो पॉइंट है जहां से ये vector स्टार्ट हुआ है उसे हम क्या कहेंगे? इनिशियल पॉइंट। क्या कहेंगे? Initial point. और जो बी पॉइंट है उसे हम क्या कहेंगे? Terminating point. ये टर्मिनेटिंग पॉइंट है और ये हमारा क्या है? Initial point. ओके, साथ ही साथ लेंथ इस vector का कभी भी नेगेटिव नहीं होगा, लेंथ इस vector का कभी भी नेगेटिव नहीं होगा, मतलब ए बी हमेशा क्या आएगा? पॉजिटिव के अंदर वैल्यू आएगा हमेशा, ठीक है। देख सकते हो मॉड लगा हुआ है, मतलब हमेशा ये पॉजिटिव होगा। Next one, what is positive vector? तो पॉजिटिव vector किसे कहते हैं? पॉजिटिव vector का मतलब है अगर कोई एक्स वाई प्लेन के अंदर हमारा क्या है, कोई एक्स वाई प्लेन के अंदर लेट सपोज।
सो, कभी भी vector हमारा क्या उसका जो लेंथ होगा वो नेगेटिव नहीं होगा। तो यहाँ पर हमारा क्या कोई vector है एक्स वाई, और कहीं भी अगर एक्स वाई जेड प्लेन के अंदर हमारा कोई vector है यहाँ पर, ठीक है, ये पी पॉइंट के ऊपर हम पता करना चाहते हैं क्या होगा vector, तो हम कहाँ से इसका डिस्टेंस लेंगे, ओरिजिन से, लाइन सेगमेंट, ओके। और इसका ओरिजिन हमारा ओ है, डायरेक्शन इसका ओ से पी है, ओ से पी ये हमारा vector हो गया, राइट। अगर इसका डिस्टेंस जानना चाहते हैं हम, हम तो क्या लगाएँगे, अगर इसका coordinate x comma y comma z है तो हम क्या करेंगे, सिर्फ vector का डिस्टेंस जानने के लिए हम under root x square plus y square plus z square करेंगे, तो ये vector का क्या आ जाएगा, डिस्टेंस आ जाएगा कि ओपी का कितना distance. Got it, got it? हाँ जी, हाँ जी, पीडीएफ में अपलोड कर दूँ।
Yes sir.
Okay, next one, direction means direction जो है vector का वो कोसाइन के अंदर रिप्रेजेंट, किसके अंदर, कोसाइन के अंदर, मतलब कॉस थीटा के अंदर रिप्रेजेंट हो। अगर कोई पॉइंट है एक्स वाई जेड, क्या पॉइंट है हमारा एक्स वाई जेड, और इसका जो एंगल बन रहा है आर vector से, कोई आर जो vector है उसका जो एंगल बन रहा है, देख सकते हो एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बन रहा है हमारा, यहाँ पे लिखा हुआ है अल्फा, ठीक है, वाई एक्सिस के साथ कितना हमारा एंगल बन रहा है और जेड एक्सिस के साथ हमारा कितना एंगल बन रहा है। तो जो एंगल बन रहा है वो हमारा एक्स वाई जेड का रिस्पेक्टिव वो कितना है, अल्फा बीटा गामा। तो ये क्या होता है, डायरेक्शन एंगल होता है, ओके। और जो कॉस अल्फा कॉस बीटा और कॉस गामा आएगा, ये जो एंगल बन रहा है एक्स एक्सिस के साथ, तो ये कॉस अल्फा है, ठीक है, ये कॉस बीटा है, ये कॉस गामा है, ठीक है। तो this are some angle. Next one, next हम पॉइंट करते हैं कि इसका अगर कोऑर्डिनेट अगर हम लिखेंगे, ठीक है, अगर कोऑर्डिनेट अगर कॉस अल्फा की बात करें तो वो कॉस अल्फा हमारा कैसे पता चलेगा, कॉस अल्फा हमारा पता चलेगा एक्स, और जो ये आर vector है, ये जो आर vector है, कॉस गामा में कैसे पता चलेगा, जो इंपॉर्टेंट होगा वो पॉइंट मैं आपको रिप्रेजेंट कर दूँगा, हाईलाइट कर दूँगा, ठीक है, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा वो पॉइंट हाईलाइट कर दूँगा, ये सारा इंपॉर्टेंट अभी नहीं। कॉस बीटा हमारा क्या होगा, वाई बाई आर होगा। कॉस गामा क्या होगा, क्योंकि जेड एक्सिस के साथ ये हमारा एंगल बना रहा है, that is Z by R है, आर हमारा क्या है यहाँ पर, vector है, ठीक है। सो this is, अब यहाँ पर देखिए L R, L R, M R, N R, हमारा ये क्या होगा, कोऑर्डिनेट होगा। क्या होगा, कोऑर्डिनेट होगा, जो पी पॉइंट का है वो कोऑर्डिनेट होगा एल आर। और कभी भी ये कोऑर्डिनेट जो है वो हमारा L square plus M square plus N square हमेशा क्या आता है, पॉजिटिव।
हमेशा क्या आता है? पॉजिटिव। ओके, सो हमने क्या देखा कि कोई भी अगर पॉइंट हमारा एक्स वाई जेड प्लेन के अंदर है तो वो पोजीशन vector है। क्या है? Position vector. तो वो जीरो vector से मैं जीरो ओरिजिन से लाइन ड्रॉ किया, ठीक है, उसका मैंने ओपी अगर रिप्रेजेंट, उसका मैं अगर डिस्टेंस निकालू कितना होगा, उसके लिए formula x square plus y square plus z square. फिर देखेंगे इसका एंगल कितना बन रहा है एक्स एक्सिस के साथ, अल्फा बीटा गामा, तो एंगल इसका represent cos alpha cos beta cos gamma में होगा। Cos alpha means x by r, cos beta means y by r, cos gamma means y z by r. Okay, और इस तरीके से कोऑर्डिनेट की अगर बात करते हैं, इसका कोऑर्डिनेट क्या बन जाएगा, एल आर, एल आर, ठीक है, प्लस हमारा यहाँ पर क्या, एम आर, एन आर, तो इस तरीके से इसका कोऑर्डिनेट आ जाएगा। और L square plus M square plus N square कभी भी मतलब वन के बराबर आना चाहिए, वन से कम नहीं आना चाहिए। This is next one type of vector that is important for you. What is known as zero vector. Zero vector किसे कहते हैं? डायरेक्ट आपको पूछे, जहाँ पर आपका इनिशियल पॉइंट और टर्मिनेटिंग पॉइंट, इनिशियल पॉइंट मतलब जो हम बताया था ए, और बी क्या था हमारा टर्मिनेटिंग पॉइंट। इनिशियल और टर्मिनेटिंग पॉइंट जहाँ पर आपका बिल्कुल सेम हो, मतलब इनिशियल पॉइंट भी ये है ए और टर्मिनेटिंग पॉइंट भी क्या है ये, तो जहाँ इनिशियल और टर्मिनेटिंग पॉइंट सेम हो, कोइंसाइड कर रहा है, तो वैसे vector को क्या कहते हैं हम? जीरो vector और null vector, represented by zero, right. जैसे कि यहाँ पर ए और ए दोनों हमारा सेम है, ए और ए, तो अगर इस पॉइंट के ऊपर हम देखेंगे तो वो क्या होगा, जीरो vector. ए से ए, बी से बी, हमारा उसका स्केलर क्या कितना होगा, डिस्टेंस कितना होगा, जीरो होगा, तो वो क्या है हमारा zero vector. Got it. What is known as unit vector. Unit vector का मतलब होता है वैसा vector जिसका मैग्नीट्यूड क्या हो, वन हो। यहाँ पर जीरो vector किसे कहते हैं, जिसका मैग्नीट्यूड क्या हो, जीरो हो, डिस्टेंस क्या हो दो vector के बीच में, जीरो हो, वैसे vector को जीरो vector कहते हैं। और वैसा vector जिसका आपका मैग्नीट्यूड वन हो उसे क्या कहते हैं हम, यूनिट vector. क्या कहते हैं, unit vector. A vector whose magnitude is unity is called as a unit vector. और यूनिट vector क्या होता है, उसका डायरेक्शन हमारा लाइक ए है अगर हमारा, तो ए vector इस फॉर्म में, बट यूनिट vector हमारा ए कैप लिखाता है, A cap. Got it. Unit vector हमारा ए कैप लिखा। कोइंसिडेंस vector क्या होता है? कोइंसिडेंस vector का मतलब है वैसा vector जिसका दो इनिशियल पॉइंट जो है वो सेम हो। लाइक को एक vector ओरिजिन यहाँ से हो रहा है, लाइक हिमालय से क्या निकलती है, गंगा, यमुना, ठीक है, बाद में जाके हमारा अलग, तो इस तरीके से कह सकते हैं, ठीक है। आ, ठीक है, तो आपका सेम इनिशियल पॉइंट है आपका, वहाँ से हमारा दो वेक्टर है, तो वैसे वेक्टर को क्या कहते हैं? को इनिशियल वेक्टर। क्या कहते हैं? Coinitial vector. Okay, collinear vector किसे कहेंगे? कोलिनियर वेक्टर कहेंगे कि अगर दो या दो से ज्यादा वेक्टर है, कोलिनियर जब कहेंगे जब वो पैरेलल हो, सेम लाइन के ऊपर वेक्टर हो। लाइक अगर कोई वेक्टर यहाँ पर हमारा क्या है, ये देख सकते हो, ये सी डी हमारा वेक्टर है लेट सपोज, और इसी पॉइंट के ऊपर हमारा क्या है, ए बी वेक्टर है, तो सेम लाइन के ऊपर है, आपस में दोनों पैरेलल है, तो उसे हम क्या कहते हैं? कोलिनियर vector. Getting my point? Collinear vector कि आपका सेम लाइन के ऊपर होना चाहिए, पैरेलल होना चाहिए, irrespective of their magnitude and direction, that is known as collinear vector. Next one, what is equal vector? Equal vector का मतलब है कि मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन उसका क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, रिगार्डलेस ऑफ वो कहाँ से स्टार्ट हुआ है, कहाँ खत्म हुआ है, उससे हमको लेना देना नहीं। हमारा दोनों का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, तो वैसे वेक्टर को कहते हैं equal vector. What is negative of a vector? Negative of a vector का मतलब है कि मैग्नीट्यूड उसका सेम हो बट डायरेक्शन उसका अपोजिट हो। लाइक अगर ए बी मैं अगर लिखूं, ए से बी जा रहा है तो ये ए बी वेक्टर, अगर वही मैं अपोजिट कर दूँ, बी से ए आ रहा है, तो ये ए बी वेक्टर का डायरेक्शन हमारा क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। और give me a second guys, so negative vector का मतलब जब ए बी है, अगर ए से बी जा रहा है तो हमारा बी से ए जाए, मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए बट डायरेक्शन अगर अपोजिट है तो वैसे वेक्टर को क्या कहते हैं, नेगेटिव वेक्टर। Got it? तो this are some type of vector. तो अगर मैं एक पेज के ऊपर आपको बताऊँ, जीरो वेक्टर किसे कहते हैं? जीरो वेक्टर का मतलब है इनिशियल पॉइंट और टर्मिनेटिंग पॉइंट दोनों क्या है वो आपका सेम हो, उसे क्या कहते हैं, जीरो वेक्टर। मतलब कोई डिस्टेंस उसका नहीं हो, मैग्नीट्यूड उसका जीरो। ठीक है। Next one, what is known as unit vector, जिसका मैग्नीट्यूड वन हो, अगर वन हो, लाइक ए वेक्टर, इसे ए कैप से रिप्रेजेंट करते हैं क्योंकि मैग्नीट्यूड इसका वन है। Okay, A caps. Next one is what is coinitial vector? Coinitial vector वैसा वेक्टर जो कि आपका सेम इनिशियल पॉइंट से और चला हो। Next one is what is collinear vector? Collinear vector वैसा वेक्टर जो कि सेम लाइन के ऊपर हो, पैरेलल हो, वैसे हम क्या कहते हैं, collinear vector. Got it? Regardless of their magnitude and direction, वो हमारा कोलिनियर हो। Next one, what is equal vector?
वैसा vector जिसका मैग्नीट्यूड भी इक्वल हो, दो vector हो ए बी और सी डी, और दोनों का मैग्नीट्यूड भी इक्वल हो एंड डायरेक्शन भी इक्वल, डायरेक्शन भी आपको क्या same, magnitude and direction are same, that is equal vector. और एक और vector आपका क्या है, नेगेटिव vector. नेगेटिव vector का मतलब मैग्नीट्यूड आपका सेम होना चाहिए बट डायरेक्शन हमारा अपोजिट होना चाहिए। Got it everyone? Okay, ठीक बा।
Yes.
So this is, these are some question, not important. Next one, what is the addition of a vector? How we add any two vector? ठीक है, तो कोई vector अगर हमारा ए बी है, क्या है ए बी, ठीक है, और ये हमारा क्या है, टर्मिनेटिंग पॉइंट है, ये क्या है हमारा इनिशियल पॉइंट, और कोई हमारा vector क्या है, बी सी है, मतलब यहाँ पे क्या है, बी, बी के लिए ए बी vector के लिए ये टर्मिनेटिंग है और दूसरा vector के लिए ये क्या है, इनिशियल है। तो एडिशन अगर करना है तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से A C is our addition of this vector. A C, A C यहां पर देख सकते हो, ए सी का इनिशियल पॉइंट भी सेम है और ए बी का भी इनिशियल पॉइंट क्या है, सेम है, ठीक है, जहां से स्टार्ट हुआ है। This is our addition. ये ए बी vector है, ये बी सी vector है, तो ये क्या हो जाएगा, A B plus B C vector is equal to A C vector. Got it everyone? This is known as triangular law of vector addition. Okay? Okay guys? Okay. It initial point are same.
Yes sir.
So this is next one. Parallel uh, law of vector addition, वही बात हो जाएगा आपको सेम तरीके से। लाइक आपका ओ ए है, ठीक है, ए सी है जो आपका टर्मिनेटिंग है, वहां से इनिशियल स्टार्ट हुआ है, तो दोनों का इनिशियल क्या सेम। तो अगर ओसी की बात करते हैं, ये क्या आएगा, A vector plus B vector. उसी तरीके से यहां पर अगर है, ये बीसी है, ये हमारा क्या है, ओबी है, तो ये जो vector स्टार्ट होगा जहां पर दोनों इनिशियल पॉइंट आपका मिल रहा है, फिर से ओसी vector क्या आएगा, ए और बी, और पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड are same, तो ये ए vector है तो वो भी ए vector, ये बी है तो ये भी बी, तो आपका डायगोनल क्या होगा, A vector plus B vector. तो this is parallelogram. Got it everyone? Like O A था ए vector, ए सी था बी vector, तो ओ सी हुआ। उसी तरीके से अपोजिट साइड अगर देखें ओ ए प्लस ओ बी भी करेंगे तो वो ओ सी होगा, ठीक है, that is parallelogram. Got it everyone?
Got it? Got it, yes और no?
Yes.
Yes sir.
Next one, some properties of vector like A plus B, ये कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को फॉलो करता है। A प्लस बी है तो B plus A भी सेम हो, दैट इज कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को ये फॉलो करता है। पहला। Next property, property number two, associative property. Associative property को भी ये फॉलो करता है, means A plus B plus C, ठीक है, दो को अगर हमने ये ब्रैकेट में रखा है तो हम ए वेक्टर को बाहर निकाल करके बी सी को भी ब्रैकेट में रख सकते हैं, तो ये प्रॉपर्टी को भी ये फॉलो करता है। तो कॉम्यूटेटिव है, एसोसिएटिव है। नेक्स्ट वन, फिर ये आपका एडिटिव भी है, मतलब A vector plus zero vector अगर करें तो हमारा zero vector plus A vector हमारा मिलकर के ए ही वेक्टर देगा, तो जीरो वेक्टर से करने के बाद हमारा कोई भी अंतर नहीं आएगा, ठीक है। So that is, that is known as additive identity. तो ये प्रॉपर्टी को भी ये क्या करता है, फॉलो करता है। Next one, multiplication of a vector by a scalar. अगर हम स्केलर से मल्टीप्लाई करते हैं तो किस तरीके से वेक्टर में चेंज आएगा। लाइक हम, हम, लाइक हम लैम्डा से मल्टीप्लाई कर रहे हैं ए वेक्टर के अंदर, तो लैम्डा हम कांस्टेंट को बाहर निकाल सकते हैं। So this is property, important one, direct आपसे पूछेंगे स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट टू, इस तरीके से करके, या, आ, या आपको डायरेक्ट पूछ सकते हैं, ठीक है, कि आपका कोई वेक्टर वहां पे दिया हुआ रहेगा थ्री एक्स है लेट सपोज, ठीक है, और आपका कोई कांस्टेंट आपका टू है, तो आपसे पूछ सकते हैं बताइए हमारा क्या होगा, तो ये प्रॉपर्टी के थ्रू सिक्स एक्स होगा। तो दिस आर बेसिक जो आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी, अगर हमें यूनिट वेक्टर निकालना है तो this is a formula and this is very important formula for class eleven. Class eleventh के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला था कि A cap is equal to one by, ठीक है, direct that is a scalar, कितना डिस्टेंस है ए वेक्टर का और ए वेक्टर क्या है, ठीक है, ए वेक्टर क्या है। So this is our A cap, हमारा ये क्या है, यूनिट वेक्टर है, यूनिट वेक्टर। यूनिट वेक्टर का फिर से फॉर्मूला वन बाई जो ए वेक्टर का डिस्टेंस है, मतलब ए बी का जो डिस्टेंस है और जो ए बी वेक्टर है, that gives us A cap. Okay, okay everyone, ठीक है।
और नेक्स्ट वन उसी तरीके से जो मैंने आपको बताया था, कोई पॉइंट आपका अगर है और कोई पॉइंट अगर आप रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, लाइक पोजीशन vector आपका कोई था, अगर ये डिस्टेंस आप जानना चाहते हैं कि ये आर vector का कितना डिस्टेंस है, तो आर vector का डिस्टेंस जानने के लिए हम क्या करेंगे, ये आई मतलब आई का vector जो ये आई कैप यूनिट vector जो है वो आई कैप किसके लिए, एक्स एक्सिस के लिए, जे कैप किसके लिए, वाई एक्सिस के लिए, के कैप किसके लिए, एक जेड एक्सिस के लिए, ठीक है।
Yes sir.
तो ये एक्स एक्सिस के लिए, वाई एक्सिस के लिए, जेड एक्सिस के लिए, ठीक है। अगर हम जानना चाह रहे हैं कितना इसका डिस्टेंस होगा, इसके लिए हम क्या करेंगे, under root x square plus y square plus z square, three dimension का है तो बस। नेक्स्ट, अगर कोई स्केलर के साथ हम मल्टीप्लीकेशन कर रहे हैं, कोई दो vector ए और बी है और के और एम हमारा क्या है, स्केलर है, ठीक है। तो अगर ए में हम के से मल्टीप्लीकेशन किए के स्केलर से, और दूसरे बार में हम एम से मल्टीप्लीकेशन किए, तो हम इस तरीके से के प्लस एम स्केलर को और ए को बाहर निकाल सकते हैं। This is the property. Next one, अगर के कोई स्केलर बाहर है और एम में है तो हमें के एम और ए को बाहर कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी, थर्ड प्रॉपर्टी कि अगर के हमारा बाहर है, कोई कांस्टेंट ए बी है, तो के को हम अंदर मल्टीप्लीकेशन कर सकते हैं। जो आपको बेसिक जो अंडरस्टैंडिंग है ना, वो अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे सेटिस्फाई करता है बस। जो आप सोचते हैं कि हाँ ये हो सकता है, तो वही यहाँ पे होगा, राइट। जैसे कि यहाँ पे के एम दोनों जगह ए कॉमन निकाल सकते हैं, बिल्कुल। के एम है तो यहाँ पर कांस्टेंट को एक जगह ए बाहर निकाल सकते हैं, यहाँ पर अंदर मल्टीप्लीकेशन कर सकते हैं, बिल्कुल। तो जो आप सोच रहे हैं वो यहाँ पे property. Got it everyone, got it?
Yes sir.
Okay. क्या बोल रहा है यहाँ पे देखना कि अगर दो vector हमारा क्या है, ये इक्वल है, दो vector इक्वल है हमारा, तो find the value of x y z. दो vector क्या है हमारा इक्वल, इक्वल का आपने क्या डेफिनेशन पढ़ा था, इक्वल के अंदर मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए और डायरेक्शन भी सेम होना चाहिए, डायरेक्शन भी सेम होना चाहिए। अगर मैग्नेट, तो एक vector हमारा क्या था, x i plus two j plus z k, दूसरा vector two i plus z y, y j cap plus k cap, right. तो अगर दोनों इक्वल है तो दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होगा, सेम। मैग्नीट्यूड सेम होने का मतलब जो यहाँ पे आई कैप जो है वही यहाँ पर आई कैप के आगे होगा, आगे वाला मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पर मैग्नीट्यूड कितना है, एक्स, और यहाँ पे magnitude x i cap x axis का कितना है, two, x is equal to क्या होगा, टू। यहाँ पर जे कैप का कितना है, टू मैग्नीट्यूड, यहाँ पर जे कैप का कितना है, वाई, तो वाई इज इक्वल टू भी क्या होगा, टू।
Next one K cap, K cap Z axis का यहाँ पे कितना है, जेड स्केलर, यहाँ पर ही कितना है वन, तो जेड का वैल्यू वन होगा। समझ रहे हो? इस तरीके से हम एक्स वाई जेड का वैल्यू निकाल, right, right everyone.
Yes sir.
So this are some basic, आप क्वेश्चन यहाँ पे देख लेना, आपको अगर मन करे सॉल्व करने का एका एका कि कैसे यूनिट वेक्टर हमारा निकालते हैं, तो एक क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेना, मैं आपको ग्रुप के ऊपर भेज दूँ, ठीक है। बाकी बात आता है जब हम दो पॉइंट को ज्वाइन करते हैं तो हम कैसे किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड बता सकते हैं। लाइक अगर हमारा, अ, अगर हमारा दो पोजीशन वेक्टर है, लाइक पी टू है और पी वन है, दो हमारा है, और इसके बीच का हम डिस्टेंस जानना चाह रहे हैं, पी टू और पी वन के बीच का। इसके लिए हम अगर पी वन था तो उसके लिए तो under root x square plus y square plus Z square कर लेते थे, लेकिन अगर दो वेक्टर है हमारा तो दो वेक्टर के केस में हम क्या करेंगे, under root like P one P two का डिस्टेंस आना है तो x one minus x two का square plus y one minus y two का square plus z one minus मतलब z one minus z two का स्क्वायर। जो डिस्टेंस फार्मूला हमारा यूज होता था वही distance formula. Got it everyone? X one लिखिए या एक्स टू लिखिए, बात बराबर है, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर है, स्क्वायर आपका पॉजिटिव बना देगा, नेगेटिव भी आएगा तो, इसलिए एक्स वन एक्स टू लिखिए, कोई अंतर नहीं। Okay okay
Yes sir.
ठीक है, ठीक है। What is section formula? Section formula है बट आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इसका, अ, सॉल्यूशन जो है वो लंबा जाता है। तो सेक्शन फार्मूला का मतलब है कि अगर कोई हमारा क्यू पॉइंट था और कोई पी पॉइंट था, राइट, और हमारा कोई आर वेक्टर आया और इसे डिवाइड किया, ठीक है, आर वेक्टर हमारा स्मॉल आर वेक्टर आया और आर पॉइंट के ऊपर इसे कट किया, इसे एम रेशियो और एन रेशियो के अंदर कट करता है, ठीक है। तब हमें जानना है कि हमारा क्या होगा ओ आर, हमारा क्या होगा वैल्यू, ओ आर का वैल्यू क्या होगा ये हमें जानना है, ओ आर वेक्टर, ठीक है, जो वेक्टर हमारा है ये कितना, तो ये कट किया इसे एम इस टू एन में क्यूपी को, तो हमारा कितना होगा, तो उसके लिए आपका ये फॉर्मूला बन जाता है, ठीक है, M into A B cap, B vector plus N A, A vector by M plus N. ये हमारा क्लास टेंथ के अंदर भी सेक्शन फार्मूला था, राइट, वहां पर भी हमारा सेक्शन फार्मूला था, बस वही फार्मूला बिल्कुल है, सेम है, okay, not important too much for your examination point of view.
Okay, this is exercise not. अब देखिए अगर हम स्केलर, अ, प्रोडक्ट देखें, दो vector का स्केलर प्रोडक्ट क्या होता है, this is important. The scalar product of two non zero vector A और बी, यहाँ पर क्या होगा, कॉस थीटा। स्केलर प्रोडक्ट के अंदर हमारा क्या आता है, डॉट, या डॉट प्रोडक्ट भी कहते हैं। तो ये हमारा क्या आता है, A vector B vector modulus of B vector, means ये दोनों का स्केलर जो क्वांटिटी है, मैग्नीट्यूड है, वो लिखना है ए और बी का, और जो एंगल क्या है, cos theta. This is the formula for scalar multiple या dot product. Got it everyone? Got it? Next one, A vector और बी vector क्या होना चाहिए, रियल होना चाहिए, बात साफ है, ठीक है, इमेजनरी नहीं होना चाहिए।
Yes sir.
नेक्स्ट आता है, कब यहाँ पे ये क्या कह रहा है, परपेंडिकुलर है, ए और बी vector आपस में परपेंडिकुलर कब होगा? परपेंडिकुलर का मतलब थीटा का वैल्यू कितना होगा, 90 डिग्री, और थीटा का वैल्यू 90 डिग्री होगा तो डॉट प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग फॉर्मूला हमारा क्या है, A vector B vector, right, cos theta. और कॉस 90 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, कॉस 90 की वैल्यू याद करिए ग्राफ, राइट, यहाँ पे 0 पे 1 होता है और 90 पे 0 होता है। ये हमारा कितना है, कॉस 0 डिग्री पे कितना 1 और 90 पे 0, तो कितना आता है कॉस 90 डिग्री का वैल्यू 0, तो पूरे इक्वेशन को क्या बना देगा, 0। तो जब परपेंडिकुलर कब होगा, जब हमारा डॉट प्रोडक्ट 0 होगा। Got it everyone? जब थीटा का वैल्यू हमारा 90 डिग्री होगा तब हमारा क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। जब थीटा का वैल्यू हमारा 0 होगा, क्या होगा थीटा का value 0, means cos theta अब क्या होगा, 1। अगर 1 आ गया तो बचेगा क्या, ए vector, ठीक है ना, scalar of A vector and B vector, तो हमारा बस वो बचेगा, क्योंकि cos cos 0 degree is equal to 1, right. अगर पाई होगा तो कॉस पाई का वैल्यू कितना होता है, माइनस वन, कॉस पाई का 180 के ऊपर वैल्यू देख सकते हो हमारा कितना है, माइनस वन, कितना माइनस वन, तो कितना आएगा माइनस वन, तो ये minus A vector B vector बन जाएगा। तो ये थीटा है कि जब थीटा 90 डिग्री होगा तो हमारा क्या बनेगा, 0, परपेंडिकुलर होगा उस टाइम पे दोनों vector, ठीक है। नेक्स्ट वन थीटा अगर 0 डिग्री होगा तो A vector B vector, theta pi होगा तो हमारा माइनस ए, ये चीज। नेक्स्ट आपको ये जानना है, डॉट प्रोडक्ट अगर हम देख रहे हैं तो डॉट प्रोडक्ट अगर हम आई कैप आई कैप का क्या है, मतलब आई कैप किसे हम रिप्रेजेंट करते हैं, आई कैप हम रिप्रेजेंट करते हैं एक्स एक्सिस को आई कैप्स, वाई एक्सिस को जे कैप्स, और जेड एक्सिस को हम रिप्रेजेंट करते हैं के कैप्स। तो आई कैप और आई कैप ये दोनों के बीच में हम एंगल देखना चाहते हैं कि कितना होगा।
आई कैप और आई कैप की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर एंगल ये J cap J cap, K cap K cap, I cap I cap में आपका क्या होगा, आई कैप दोनों एक्स एक्सिस है तो थीटा का वैल्यू जीरो, कोई एंगल नहीं है। थीटा का अगर वैल्यू जीरो होगा तो आप देख सकते हो, जो अगर आप फॉर्मूला लिखते हो डॉट प्रोडक्ट का, cos theta zero, cos zero degree का वैल्यू कितना होता है वन। ओके, सो यहाँ पर वैल्यू इसका कितना आता है वन। जब आई कैप आई कैप हो, जे कैप जे कैप हो, के कैप के कैप हो तो वैल्यू कितना आएगा वन। और जब हमारा आई कैप जे कैप हो, जे कैप के कैप हो, के कैप आई कैप हो, मतलब आपस में डिफरेंट हो, तब उसका वैल्यू कितना होगा जीरो। का कितना वैल्यू होगा zero. Got it everyone, got it? क्योंकि आपस में ये कितना है 90 डिग्री के ऊपर है, कितना पे है 90 डिग्री के ऊपर है। I cap J cap 90 degree, J cap K cap 90 degree, ये भी 90 डिग्री, तो आपस में तीनों जो एक्सिस है हमारा 90 डिग्री पे, थीटा का वैल्यू 90 और पुट करेंगे तो value zero. Got it, yes और no?
Yes sir.
Next one, उसी तरीके से यहाँ पे क्या किया है, फार्मूला को बस चेंज किया है, cos theta is equal to हमारा ये बना दिया है, ठीक है, सिर्फ फार्मूला को चेंज। अब scalar product is a commutative, this is important one, लगता नहीं है कि ऐसा होगा। अगर ए कैप बी है, बी वेक्टर, तो ये हम ऐसे भी लिख सकते हैं B vector, B vector A vector, ठीक है, dot product of B vector A vector is equal to dot product of A vector B vector, बिल्कुल सेम। तो क्या प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है? पहला डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को ये सेटिस्फाई करता है, ठीक है, हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को ये डॉट प्रोडक्ट सेटिस्फाई करता है। मीन्स ए, ए डॉट अगर हमारा है dot product of B plus C है तो A dot product of A B होगा, dot product of A C होगा। नेक्स्ट वन प्रॉपर्टी, अगर हम लैम्डा से किसी ए वेक्टर के अंदर मल्टीप्लीकेशन कर रहे हैं, किससे? लैम्डा से, देख सकते हो, तो हम ये
सर थोड़ा तो आराम से पढ़ाइए, मतलब थोड़ा स्पीड है तो लिख नहीं पा रहा।
ओके ओके, एक्चुअली ये चीज है क्लास ट्वेल्थ का, राइट? सो मैं बस आपको इस तरीके से रिवाइज के फॉर्मेट में करा रहा, दैट्स वाई, और आपको ये चीजें रिवीजन के तौर पे ही करना है, ठीक है ना, कि मैंने देख लिया उतना ही आपको काम करना है। अब ज्यादा बिल्कुल रट करके कि ये होगा वो होगा ना, कितना क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा, इसलिए उतना ज्यादा भी फोकस नहीं करना, ठीक है ना। बट एक से दो बार बिल्कुल देख करके जाना है कि क्या होगा, क्योंकि अभी मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊँगा आपको लगेगा यार ये तो क्लास ट्वेल्थ की प्रॉपर्टी से पूछ लिए हैं क्वेश्चन।
सर हो गया।
ओके, नेक्स्ट वन, अगर दो वेक्टर है हमारा ए और बी और हमारा डॉट प्रोडक्ट है, अगर हम लैम्डा से मल्टीप्लीकेशन कर रहे हैं, ठीक है, तो हम वो लैम्डा को बाहर निकाल सकते हैं या लैम्डा को बी में मल्टीप्लीकेशन कर सकते हैं। तो दिस इज प्रॉपर्टी, ठीक है, कि ये प्रॉपर्टी आपका number two in dot product. Okay, okay,
Okay sir.
Next one, इधर आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन बनाइए ना बनाइए वो आप जाने। Next one definition. Next one हमारा एक डॉट प्रोडक्ट होता है और एक हमारा क्या होता है, एक डॉट प्रोडक्ट और दूसरा जो होता है वो हमारा क्या होता है, multiple product. I think, give me a second, cross product, sorry I forget, this is cross product. तो क्रॉस प्रोडक्ट हमारे में क्या होगा, देखिए क्रॉस, इसमें हमारा क्या आ जाता है फार्मूला में, साइन थीटा, क्या आ जाता है, साइन थीटा, और एन कैप ये हमारा डायरेक्शन बता रहा है, यूनिट वेक्टर एन कैप हमारा डायरेक्शन बता रहा है, ठीक है। तो ए क्रॉस बी वेक्टर हमारा कितना आएगा, A vector B vector into sine theta. Okay, so this is sine theta अगर जीरो डिग्री होगा, साइन थीटा अगर जीरो डिग्री होगा तो वैल्यू कितना आ जाएगा, जीरो। तो थीटा अगर जीरो है तो ये क्या आएगा, इसका वैल्यू जीरो। थीटा नाइनटी डिग्री है तो इसका वैल्यू कितना आएगा, वन। थीटा अगर वन एटी डिग्री है तो वैल्यू कितना आएगा, वन एटी के ऊपर कितना होता है, वन एटी के ऊपर कितना होता है, जीरो। ओके, सो इस तरीके से आपको बस साइन थीटा यहाँ पर, लाइक अभी मैंने आपको बताया कि थीटा अगर आपका जीरो है, ठीक है, दो कोलिनियर वेक्टर है, दो कोलिनियर वेक्टर आपस में कब होंगे, जब ए क्रॉस बी आपका जीरो होगा। जीरो होने का मतलब है थीटा वहां पे जीरो होगा। कोलिनियर का मतलब ए और बी हमारा कोई एक वेक्टर है, दूसरा वेक्टर सी और डी है, सेम लाइन के ऊपर है या पैरेलल है, that means it is a collinear. तो यहाँ पे एंगल कितना है दोनों वेक्टर के बीच में, जीरो डिग्री, दोनों एक ही के ऊपर है, नो एंगल। थीटा जीरो है तो इसकी वैल्यू क्या आएगा, जीरो, दैट्स मीन्स ये पैरेलल हो। तो कोलिनियर वेक्टर कब होगा, जब ए क्रॉस बी का वैल्यू जीरो आएगा, तब हमारा क्या होगा, कोलिनियर। ओके, नेक्स्ट आप देख सकते हो जब थीटा का वैल्यू आपका पाई बाई टू है तो आपका इस तरीके से वेक्टर कन्वर्ट हो गया, साइन थीटा का वैल्यू वन। ओके, नेक्स्ट जो वहां पर हम देखे थे, यहाँ पर भी, अ, वहां पर हम क्या देखे थे कि आई कैप आई कैप का वैल्यू वन था, यहाँ पर आई कैप आई कैप का वैल्यू कितना होगा, जीरो, क्योंकि थीटा कितना होगा यहाँ पे, जीरो।
तो वैल्यू क्या बन जाएगा, zero. Sine theta zero degree is equal to zero. I और आई, एक्स और एक्स एक्सिस, एक्सिस का बीच का angle zero degree, that's why zero. J और जे का जीरो, के और के का जीरो। वहां पे डॉट प्रोडक्ट था, यहाँ पे क्रॉस प्रोडक्ट है, दैट इज अंतर, that is difference. Got it, got it, got it everyone.
Yes sir.
Next one, I cap और जे कैप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर, क्रॉस product of I cap J cap, वहां पर वन आता था, वहां पे जीरो आता था। यहाँ पर K cap, J cap K cap I cap, K और आई मतलब जो बच रहा है वो यहाँ पे आएगा। That is your in the case of cross product. Formula की बात करते हैं तो फार्मूला जो हमारा पहले आता था A cross product of A और B vector B sine theta. अगर सिर्फ साइन थीटा हमें पता करना है तो ये दोनों को नीचे भेजे, तो ये फॉर्मूला में बस हम क्या कर दें, बस चेंज। ठीक है, okay everyone, okay,
Yes sir.
So this are some basic, ये आपका पूरा बेसिक कंप्लीट हुआ vector का। ठीक है, vector का बेसिक मैं कंप्लीट कर दिया हूं। अब आपको मैं क्वेश्चन देता हूं जो इस बार पूछे गए हैं, वो क्वेश्चन मैं देता हूं। एक पेपर में बिल्कुल नहीं पूछे गए और दूसरे पेपर के अंदर पूछे गए। Question given below are the two statement, one is level as assertion and दूसरा रीजन। Vector ए दे रखा है, vector बी दे रखा है, और vector बोला है कि दोनों इक्वल होंगे ओनली if. क्या इक्वल के केस में मैंने आपको पढ़ाया था, इक्वल vector कब होते हैं? जब मैग्नीट्यूड क्या हो, सेम हो, और डायरेक्शन भी क्या हो, सेम हो। तो यहाँ पर ए vector का मैग्नीट्यूड कितना है, एक्स वाई जेड, यहाँ पे मैग्नीट्यूड कितना है, टू थ्री फाइव, मतलब मैग्नीट्यूड सेम होने का मतलब एक्स कितना हो जाएगा टू, वाई कितना हो जाएगा थ्री, और जेड कितना हो जाएगा फाइव। दोनों सेम होना चाहिए, दोनों का मैग्नीट्यूड। ठीक है, तब हम कहेंगे ये इक्वल vector है, असर्शन सही है। रीजन, दो vector इक्वल तभी होगा जब क्रॉसपॉन्डिंग एलिमेंट इक्वल होगा। क्रॉसपॉन्डिंग एलिमेंट का मतलब ये, ये एलिमेंट वाई और three, Z is equal to five, तो क्रॉसपॉन्डिंग एलिमेंट इक्वल होंगे तब हमारा दो vector इक्वल होंगे। बताइए दोनों सही है या नहीं है, बताइए।
सो एसर्शन भी सही है, कह रहा है कि हमारा क्या होना चाहिए, इक्वल vector होना चाहिए। इक्वल vector होने के लिए हमारा दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए, x is equal to y, y is equal to three, z is equal to five. तो सही है। पहले रीजन कह रहा है कि सारा कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट सेम होता है, बिल्कुल सही। X का कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट क्या है दूसरा vector में, टू है। पहला स्पेस, पहला पॉइंट पे एक्स एक्सिस पे ये है, यहाँ पे एक्स एक्सिस का वैल्यू टू है, तो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट सेम, y का थ्री, z का फाइव। तो that is both A and R correct and R is the correct explanation of A. Got it? Got it? बताइए हाँ या ना? अरे हाँ या ना?
Yes sir.
Next one, कोई दो vector दे रखे v और w, हम क्या इसके अंदर स्केलर से इसके अंदर मल्टीप्लीकेशन करें कि उसका यील्ड जो है वो वन और जीरो आए। कौन से स्केलर से हम इसका मल्टीप्लीकेशन करें v और w में? लैम्डा वन लैम्डा टू का क्या वैल्यू आएगा जो हमारा वन और जीरो आएगा, ये vector ये बोल रखा है। बताइए, find the scalar lambda one, v का वैल्यू दे रखा है हमारा v vector का वन टू और w vector का कितना दे रखा है थ्री वन। क्या हमारा यील्ड जो है वो वन जीरो है। क्या हमारा एडिशन करें यहाँ पर कि हमारा क्या आ जाए, ये वन जीरो आ जाए इज इक्वल टू क्या हमारा यहाँ पे लैम्डा वन हो और लैम्डा टू कौन से कांस्टेंट। तो पहला अगर लैम्डा वन से हम पहला ऑप्शन से करते हैं तो ये कितना two by five lambda one, और दूसरा हमारा कितना है minus two by five three one, right. तो ये अब हमारा, हम जानते हैं कि अगर अभी पढ़े थे प्रॉपर्टी कि के ए हो अगर ए vector, सो के अंदर मल्टीप्लीकेशन हम कर सकते, अभी हमने पढ़ा है, ठीक है। ये भी पढ़ा है कि के अगर A vector plus B vector है तो के को अंदर मल्टीप्लीकेशन कर सकते हैं, राइट। यस और नो? यस और नो? बोलिए हाँ या ना। नहीं बोलिएगा तो मैं क्लास को फिर एंड कर दूँगा, बात साफ। यस और no?
Yes sir.
So this is, अब हम क्या करेंगे यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन अगर अंदर करें मैट्रिक्स के अंदर, तो एक तो इसके साथ मल्टीप्लीकेशन होके one into two by five, two by five, two into two by five, four by five, नेक्स्ट वन, यहाँ पे अगर हम मल्टीप्लीकेशन करें अंदर तो ये कितना आ जाएगा, minus two into three by, minus two by five into three, that is minus six by five, ये माइनस टू बाई फाइव, तो ये हमारा। अब अगर फाइंड करें दोनों का एडिशन, एडिशन हम अगर फाइंड करें तो जैसे मैट्रिक्स का काम करते थे हम एडिशन कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि दोनों का ऑर्डर क्या है, सेम है, दो रो है और एक कॉलम है, दो रो है और एक कॉलम है, तो हम एडिशन कर सकते हैं। एडिशन अगर करेंगे तो ये हमारा कितना आएगा, two by two by five minus six by five minus four by five, यहाँ पर कितना आएगा, four by five minus two by five, two by five. हमें चाहिए था क्या आंसर में, वन और जीरो आया है क्या ये, तो पहला ऑप्शन गलत है। यस और नो, यस और no,
Yes sir.
Next option की तरफ हम मूव करें। सो नेक्स्ट ऑप्शन क्या आता है, लैम्डा वन का वैल्यू जो है ना वो माइनस वन बाई फाइव है और लैम्डा टू का वैल्यू है वो टू बाई फाइव है। इस केस में भी हमारा दे रखा था vector वन कॉमा टू और डब्ल्यू हमारा vector क्या दे रखा था, W three comma one. Okay okay, so अगर हम बी vector के अंदर लैम्डा वन से मल्टीप्लीकेशन करना है तो वन बाई टू, यहाँ पर ये वन बाई टू नहीं है, वन और टू है, वन और टू। तो अगर लैम्डा वन से अगर मल्टीप्लीकेशन इसके अंदर करें तो माइनस वन बाई टू, इसके अंदर करें तो ये माइनस टू बाई टू, ठीक है। इसके यहाँ एडिशन यहाँ पे क्या टू बाई फाइव से लैम्डा टू का वैल्यू हमारा टू बाई फाइव है, सेकेंड vector में अगर मल्टीप्लीकेशन करें सो थ्री वन, अभी इसे रहने देते हैं, अभी इसे रहने जैसे वैसे रहने देते हैं, सिर्फ मैंने लैम्डा वन और लैम्डा टू का वैल्यू रख दिया है। ओके, अब मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो माइनस वन बाई टू और ये माइनस टू बाई टू, यहाँ पर कितना सिक्स बाई फाइव और ये कितना टू बाई फाइव। और अगर एडिशन हम करें, दोनों का ऑर्डर सेम है, एडिशन कर सकते हैं तो minus one by two minus one by two, right. यहाँ पर कुछ मैंने भी का वैल्यू हमारा one two one two one two one two one two eight five मैंने, ये हमारा क्या बनेगा, lambda one minus one by five है, ये देखना वही मैं सोचूं माइनस वन बाई फाइव है, ये यहाँ पे क्या करना है, फाइव करना है, समझ रहे हैं, समझ रहे हैं, यस और नो, यस और नो,
Yes sir.
Okay, ये कर दिया। अब हम यहाँ पे निकाले दोनों का एडिशन करके, minus one by five plus two by five, थ्री और वन था, राइट। और देखने दीजिए कुछ गलती मैंने तो नहीं किया है, बस one two one two one two three one three one lambda one minus one by five और two by five, two by five. चलिए इसे अगर हम करें तो ये हमारा कितना आएगा, इसे हम करें तो ये हमारा कितना आएगा, ये अंदर मल्टीप्लीकेशन होगा तो माइनस टू आएगा, वही मैं सोचू। इसे करेंगे तो फाइव बाई फाइव, इसे करेंगे तो minus two by two that is zero, zero by five. यहाँ से वन आया, यहाँ से जीरो आया, तो यहाँ से देख सकते हो कि कौन सा स्केलर मैं मल्टीप्लीकेशन करूँ बी वन बी और बी और डब्ल्यू के अंदर, जो कि हमारा यील्ड जो है वो वन और जीरो देगा। तो आप इस तरीके से फाइंड करेंगे कि आपका ऑप्शन नंबर टू जो है वो correct. Got it, got it.
Yes sir.
देखिए वही जो मैं पहले किया था वही चीज था, बस यहाँ पे कैलकुलेशन में मैं थोड़ा सा आगे पीछे हुआ। लैम्डा वन लैम्डा टू आपको दे रखा था, ठीक है, आपको बी और डब्ल्यू दे रखा है। आप बी के अंदर क्या किए, स्केलर से मल्टीप्लीकेशन किए, डब्ल्यू के अंदर क्या किए, लैम्डा टू स्केलर से मल्टीप्लीकेशन किए। आपका क्या हुआ, माइनस वन बाई फाइव और minus two by five plus six by five, इससे मल्टीप्लीकेशन, इससे टू बाई फाइव, एडिशन करेंगे तो पता चला ये फाइव बाई फाइव और जीरो बाई फाइव, तो वन जीरो आ रहा है, तो यील्ड हमारा वन जीरो आ रहा है। कब, जब लैम्डा वन लैम्डा टू का value minus one by five और टू बाई फाइव है तब, तो option number two is correct. तो ये दोनों क्वेश्चन आपके दोनों पेपर के अंदर पूछे, मीन्स सेकेंड पेपर के अंदर vector से दो क्वेश्चन पूछे गए, फर्स्ट पेपर के अंदर vector से एक भी क्वेश्चन नहीं पूछे गए, ठीक है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि या प्रोपोजिशन की बात करें तो प्रोपोजिशन से सिर्फ मात्र एक क्वेश्चन पूछे गए, वो भी पेपर नंबर वन के अंदर एक question, last question hundred question number जो है वो पेपर नंबर वन के अंदर प्रोपोजिशन से पूछा गया। इसलिए हाँ इसे पढ़ना है, बट जल्दी से टू एक्स पे के ऊपर काम कर लिए, एक दो बार कर लिए, लेकिन उधर का टॉपिक नहीं छूटने का। उधर हंड्रेड परसेंट नाइन्टी परसेंट है कि बिल्कुल आएगा, इधर है कि हाँ आपका प्रोपोजिशन से आ सकता है, हाँ आपका vector से आ सकता है क्वेश्चन, तो इस तरीके का ये आपस में सब्स्टिट्यूट है। Got it?
Yes sir.
ठीक है, तो इसलिए आपको ये भी पता होना चाहिए कि मेरा टाइम डिवोशन कहाँ पर ज्यादा होना चाहिए, जहां से हमें ज्यादा रिजल्ट मिले, ज्यादा प्रोडक्टिव हमारा गेन हो, वो आपका कहाँ से होगा, ज्यादा आपको होमोजीनियस, होमोथेटिक, कॉनकेव, कॉन्वेक्स, कब फंक्शन होगा, कब इंक्रीजिंग होगा, कब डिक्रीजिंग होगा, डिफरेंशिएशन आप देखें कब कंटिन्यूटी होगा, कब डिफरेंशिएबिलिटी होगा, ठीक है, इंटीग्रेशन कैसे फाइंड करेंगे, कंटिन्यूटी कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है, कब कोई फंक्शन हमारा लोकल मैक्सिमम होता है, कब लोकल मिनिमम होता है, तो ये सारा पॉइंट। साथ ही साथ आपका डिफरेंशियल इक्वेशन के अंदर आप कैसे आप प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, वो जो मैंने वहाँ पे बता रखा है। तो वैसे क्वेश्चन एलपीपी के अंदर आप कैसे वर्डिंग के अंदर आ गया तो कैसे, तो ये सब क्वेश्चन आपका एक्सपेक्टेड है, ये सब आपका रैंडमली क्वेश्चन। ओके ओके ठीक है।
Yes sir.
और एक और चीज, क्योंकि vector subspace is not in our syllabus, syllabus के अंदर हमारा vector सबस्पेस नहीं है और ना पहले क्वेश्चन पूछे गए, that's why I am not dealing with vector space. क्यों करना बेकार का, ऐसे ही हमारे पास बहुत ज्यादा ये चीज है, वरना मैं आपको बताता, क्योंकि क्वेश्चन ना तो पूछे गए और ना हमारे सिलेबस के अंदर है, because vector space is different from vector, वो vector से क्या है, डिफरेंट है vector subspace. Okay, that's why we are dealing only with this vector. Vector space हम नहीं करेंगे, कल हम सेट करेंगे। ओके ओके, ऐसा नहीं है कि मैं
यस सर, तो कल अ, मतलब मॉर्निंग में।
हम्म कल मॉर्निंग में हमारा वो क्या कहता है, आ, विदाई समारोह होगा, ठीक है, ठीक है, ओके,
ओके सर, मेरा तो टेस्ट है कॉलेज में तो मैं अटेंड नहीं कर पाऊँगा।
ठीक है। तो फिर हम आ, फिर आप लेक्चर देख लेना, रिकॉर्डेड लेक्चर सेट के ऊपर, ठीक है।
जी sir.
So good night. मैं ये इसकी पीडीएफ अभी ग्रुप के ऊपर आपको।
Good night sir.
Okay, good night.